Welcome to study go with ZEENAT. आज इस वीडियो में हम CrPC का चैप्टर नंबर 23 कवर करेंगे, जो कि बताता है कि इंक्वायरी और ट्रायल में एविडेंस कैसे लिए जाते हैं, एविडेंस लेने के लिए जो कमीशन इशू किया जाता है उसके बारे में भी इसी चैप्टर में दिया गया है, और एक्सपर्ट्स के थ्रू जो एविडेंस लिया जाता है उसके बारे में भी यहाँ पर प्रोसीजर दे रखा है। इस चैप्टर में Section 272 से लेकर 299 तक के प्रोविजन दिए गए हैं। वहीं अगर हम देखें Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita Bill 2023, यहाँ पर ये प्रोविजंस आपको देखने को मिलेंगे चैप्टर नंबर 26 में Section 307 से लेकर 336 में। यानी कि CrPC में ये जो सेक्शन दिए गए हैं Section 272 से लेकर Section 299 तक, ये Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita 2023 में दे रखे हैं Section 307 से लेकर 335 तक, और 335 के आगे जो Section 336 है वो नया सेक्शन है जो पुराने वाले CrPC में देखने को नहीं मिलता है। ऑलराइट, पूरा का पूरा जो चैप्टर है पुराने वाले में और नए वाले में सेम ही है, बस अंतर क्या है, एक तो ये लास्ट में जो सेक्शन जोड़ा गया है ये वाला सेक्शन, और Section 316, 320, 330, 335, ये चार सेक्शन है जिनमें थोड़ा थोड़ा डिफरेंस है। जब हम जिनका ये सेक्शन रिप्लेसमेंट है वो CrPC के सेक्शन कवर करेंगे तब साथ साथ में हम वो भी डिस्कस कर लेंगे। वीडियो को शुरू करने से पहले आप लोगों से मुझे एक फेवर चाहिए कि आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताया करो कि वीडियो कैसा लगा, कुछ भी मतलब लिखा करो कमेंट सेक्शन में, but at least comment section भर दिया करो। आईपीसी एंड CrPC ये दो सब्जेक्ट ऐसे हैं जिनके वीडियो कोर्स अवेलेबल हैं, और ये जो सब्जेक्ट यहाँ पर मेंशन है इनके पीडीएफ नोट अवेलेबल है। अगर आपको परचेस करना है तो आप परचेस करने के लिए या तो मुझे मेल कर सकते हैं, मेरा ईमेल एड्रेस आपको स्क्रीन पर दिख ही रहा होगा, या फिर आप मुझे मेरे टेलीग्राम आईडी पर मैसेज कर सकते हैं जो कि यहाँ पर मैंने मेंशन कर दिया। जब आप मुझे मैसेज करेंगे या फिर मेल करेंगे मैं आपको पूरी डिटेल दे दूंगी इन सभी के बारे में जो भी आपने परचेस करने के लिए मुझे मेल या मैसेज किया होगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहला सेक्शन दे रखा है Chapter 23 में Section 272, जो कि कोर्ट की लैंग्वेज के बारे में है। ये हेडिंग पूछ ली जाती है प्रीलिम्स में। तो यहाँ से ना क्वेश्चन आता है आपका एक कि जो स्टेट में हाई कोर्ट को छोड़ के बाकी कोर्ट्स होते हैं उनकी CrPC के पर्पस के लिए क्या लैंग्वेज होगी, ये कौन डिटरमिन कर सकता है? तो ये डिटरमिन कर सकती है स्टेट गवर्नमेंट। ये कह रखा है Section 272 ऑफ CrPC में, यानी कि स्टेट में जितने भी कोर्ट्स होते हैं हाई कोर्ट को छोड़ के, क्योंकि हाई कोर्ट के लिए तो देखो आर्टिकल दे रखा है 348 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, वो उसके अकॉर्डिंग डील होगा। तो कह रहे हैं कि हाई कोर्ट को छोड़ के बाकी जितने भी कोर्ट है स्टेट में उनकी लैंग्वेज क्या होगी CrPC के पर्पस के लिए, वो डिटरमिन कर सकती है state government. Article 348 clause 1 of Indian constitution कहता है ये कि सुप्रीम कोर्ट और हर हाई कोर्ट में सारी की सारी जो प्रोसीडिंग होगी वो इंग्लिश लैंग्वेज में होगी, जब तक कि पार्लियामेंट लॉ वगैरह बना के उन प्रोसीडिंग्स का किसी और लैंग्वेज में किया जाना प्रोवाइड नहीं कर देती है। आर्टिकल 348 के क्लोज टू में गवर्नर को पावर दे रखी है कि स्टेट का जो गवर्नर होता है वो प्रेसिडेंट की प्रीवियस कंसेंट लेके क्या कर सकता है कि उस स्टेट की जो हाई कोर्ट है ना उसमें इंग्लिश लैंग्वेज के अलावा किसी और लैंग्वेज का यूज किया जाना, लाइक हिंदी लैंग्वेज का यूज किया जाना, और उस स्टेट की जो ऑफिशियल पर्पस के लिए लैंग्वेज यूज होती है उस लैंग्वेज का यूज किया जाना ऑथोराइज कर सकता है। But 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 decree, judgement और ऑर्डर जो उस हाई कोर्ट के द्वारा पास किए जाएंगे वो होंगे इंग्लिश में ही। लेकिन आगे सेक्शन देखें अगर हम सेवन ऑफिशियल लैंग्वेज एक्ट 1963 का, इसमें देखो ये चीज कही गई है कि किसी स्टेट के हाई कोर्ट के द्वारा पास किए जाने वाले जजमेंट के पर्पस के लिए उस स्टेट का गवर्नर क्या कर सकता है, उसमें इंग्लिश लैंग्वेज के यूज किए जाने के साथ साथ हिंदी लैंग्वेज का यूज किया जाना, या फिर उस स्टेट की जो ऑफिशियल लैंग्वेज है, लाइक अगर हम उड़ीसा में चले जाए तो वहां की होती है उड़िया लैंग्वेज, तो जो वहां की ऑफिशियल लैंग्वेज है उसका यूज किया जाना ऑथोराइज कर सकता है with the consent of president of India. बाकी सीपीसी में भी हमें, जैसे हम पढ़ रहे हैं ना Section 272 CrPC का, उसी तरीके से हमें एक सेक्शन मिलता है सीपीसी में Section 137, जो कि ये कहता है कि हाई कोर्ट के सबॉर्डिनेट जो भी सारे के सारे कोर्ट हैं उनकी लैंग्वेज सीपीसी के लागू होने के टाइम पर जो थी वही रहेगी, जब तक कि स्टेट गवर्नमेंट कुछ और डायरेक्ट नहीं कर देती है। Section 273 ऑफ CrPC कहता है ये कि जब तक कि एक्सप्रेसली स्पष्ट रूप से कुछ और करने के लिए ना बोला गया हो, जैसे कि आप एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर एक्सेप्शन में ले सकते हैं Section 299 ऑफ CrPC, तो जब तक कि ऐसी सिचुएशन नहीं है तब तक कह रहे हैं कि सारे के सारे एविडेंस जो है ना ट्रायल के दौरान या कोई अदर प्रोसीडिंग चल रही है CrPC में, तो उस दौरान लिए जाने चाहिए एक्यूज की प्रेजेंस में, एक्यूज के सामने लिए जाने चाहिए, पीठ पीछे कोई चीज नहीं होनी चाहिए जी, सामने सामने लो एविडेंस लो अगर लेने हैं तो एक्यूज के सामने एविडेंस लो। अगर एक्यूज की पर्सनल अटेंडेंस को डिस्पेंस किया गया है, एक्यूज को कोर्ट में पर्सनली अटेंड होने से लाइक 205 में या 317 में छूट दी गई है, तो तब उसके प्लीडर की प्रेजेंस में एविडेंस लिए जाएंगे। वहीं अगर चीज ये है कि जो ऑफेंस है वो रेप वाला है या कोई अदर सेक्सुअल ऑफेंस है और उसकी जो विक्टिम है ऑफेंस की वो 18 साल से कम उम्र की है, तो उसके एविडेंस एक्यूज के सामने कैसे लें भाई? एविडेंस देते टाइम तो अगर एक्यूज को सामने ही बिठा देंगे उसके तो वो ढंग से एविडेंस नहीं दे पाएगी, क्या पता वो घबरा जाए। तो इसलिए कह रहे हैं कि कोर्ट अप्रोप्रिएट मेजर लेगी ताकि जब उसके एविडेंस लिए जा रहे हो, उसका आमना सामना एक्यूज से ना हो। At the same time court ये चीज भी इंश्योर करेगी कि जो राइट है क्रॉस एग्जामिन करने का एक्यूज का, वो भी बना रहा है। तो क्या करेगी कोर्ट? ऐसा कर सकती है जैसे कि यहाँ पे रेप के विक्टिम को बिठा के उसके एविडेंस ले रहे हैं, बीच में पर्दा वगैरह लगा दिया है, इधर एक्यूज को बिठा रखा है, ठीक है, इस तरीके से कर सकते हैं। तो ये जो प्रोवाइजो है Section 273 में ये ऐड किया गया था क्रिमिनल लॉ अमेंडमेंट एक्ट 2013 के द्वारा। बाकी आपने ध्यान रखना है ये कि यहाँ पर एक्यूज की प्रेजेंस का मतलब नहीं है एक्चुअल फिजिकल प्रेजेंस। ऐसा भी कर सकते हैं कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में हमने एक्यूज को ले रखा है और फिर तब हम एविडेंस ले रहे हैं, तो एविडेंस लिए जा सकते हैं वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से भी। ये कहा गया था state of Maharashtra versus doctor Praful B Desai 2003 के केस में। इंपॉर्टेंट केस है, प्री में पूछा जाता है। अब यहाँ पर Section 274 बताता है कि जो समन केस का ट्रायल चल रहा है मजिस्ट्रेट के समक्ष वहां पे, और जो इंक्वायरीज हो रही हैं 145 में या 148 में, तो वहां पे, और जो भी प्रोसीडिंग ट्रायल वगैरह को छोड़ के चल रही है Section 446 में, वहां पे एविडेंस जो लिए गए हैं उनको रिकॉर्ड कैसे किया जाएगा। तो कह रहे हैं कि जैसे जैसे विटनेस का एग्जामिन होता जाएगा, मजिस्ट्रेट बनाएगा क्या मेमोरेंडम उनके एविडेंस के जिस्ट का कोर्ट की लैंग्वेज में। वहीं अगर जो मजिस्ट्रेट है वो खुद नहीं बना सकता है मेमोरेंडम, लाइक बीमार हो गया वो बेचारा, एक्सीडेंट में हाथ टूट गया मजिस्ट्रेट का, अल्लाह ना करे ऐसा हो, ठीक है, तो वो कुछ वजह है जिसकी वजह से वो खुद नहीं बना सकता मेमोरेंडम, तो वो क्या करेगा, किस वजह से वो नहीं कर सकता ये चीज, वो रीजंस रिकॉर्ड करने के बाद वो मेमोरेंडम बनवाएगा राइटिंग में ओपन कोर्ट में, या फिर वो डिक्टेट करके बनवाएगा ओपन कोर्ट में, और जो मेमोरेंडम होगा ना उस पर साइन करेगा मजिस्ट्रेट और वो केस के रिकॉर्ड का पार्ट बन जाएगा। तो ये हो गया Section 274। Section 275 बात करता है कि वारंट ट्रायल जब चलता है ना मजिस्ट्रेट के समक्ष, तो वहां पे एविडेंस कैसे रिकॉर्ड किए जाते हैं। तो Section 275 में सबसे पहले कह रहे हैं कि वहां पे ना एविडेंस ऐसे रिकॉर्ड किए जाते हैं कि जैसे जैसे हर एक विटनेस का एविडेंस ले लिया जाता है, उसका एग्जामिनेशन हो जाता है, वैसे वैसे उसको राइटिंग में या तो मजिस्ट्रेट खुद उतारता है या फिर डिक्टेट करके ओपन कोर्ट में उतरवाता है राइटिंग में। वहीं अगर वो खुद ये चीज नहीं कर सकता क्योंकि वो या तो फिजिकली या फिर किसी अदर इनकैपेसिटी की वजह से ये चीज करने में अनेबल है, तो वो ये चीज कराता है अपने डायरेक्शन एंड सुपरिटेंडेंस में इस चीज के लिए कोर्ट के द्वारा अपॉइंट किए गए किसी ऑफिसर के द्वारा। और जब वो ये चीज करा रहा है ना, तो वो जिस वजह से वो खुद ये चीज नहीं कर सकता, उसके रीजन लिखते हुए एक सर्टिफिकेट बना के लगाएगा। वहीं Section 276 के तहत कोर्ट ऑफ सेशन में क्या होता है, जब कोर्ट ऑफ सेशन का ट्रायल चलता है ना, तो वहां पे ये चीज होती है कि जैसे जैसे एविडेंस लिए जाते हैं हर एक विटनेस के और जैसे ही उसका एग्जामिनेशन होता रहता है, उनको राइटिंग में या तो जो प्रिसाइडिंग जज है कोर्ट ऑफ सेशन का वो खुद लिखता है, या फिर डिक्टेट करके ओपन कोर्ट में लिखवाता है, या फिर अपने डायरेक्शन के अधीन और अपनी सुपरिटेंडेंस के अधीन ये चीज वो करवाता है। इस चीज के लिए कोर्ट के द्वारा अपॉइंट किए गए किसी ऑफिसर के द्वारा। यहाँ पर ये वाली चीज कराने के लिए ना उसको, यहाँ पर ये वाली चीज मजिस्ट्रेट Section 275 में तब करा रहा था जब वो फिजिकली या किसी अदर इनकैपेसिटी की वजह से खुद से एविडेंस राइटिंग में रिकॉर्ड नहीं कर पा रहा है। बट यहाँ पे कोर्ट ऑफ सेशन में इस चीज का होना जरूरी नहीं है, बिना इस चीज के भी ये चीज कोर्ट ऑफ सेशन में करवाई जा सकती है। और सबसेक्शन 1 में Section 275 के ये चीज और है, एक प्रोवाइजो दिया गया है जो कहता है कि वारंट मामलों में ना evidence audio video electronic means के जरिए भी एक्यूज के एडवोकेट की प्रेजेंट में रिकॉर्ड किए जा सकते हैं। बाकी जो Section 275 का सबसेक्शन 3 है वो Section 276 के सबसेक्शन 2 के बिल्कुल सेम है। तो क्या बात लिखी है इन दोनों सबसेक्शन में, कहा है कि जो एविडेंस लिए गए हैं यहाँ पे, लिए गए हैं यहाँ पे वो ना नैरेटिव फॉर्म में लिए जा सकते हैं, या फिर अगर मजिस्ट्रेट के समक्ष ट्रायल चल रहा है तो मजिस्ट्रेट को अगर सही लगता है, और अगर इधर चल रहा है कोर्ट ऑफ सेशन के समक्ष ट्रायल तो प्रिसाइडिंग जज को अगर सही लगता है, तो ये क्या कर सकते हैं, तो ये जो एविडेंस है वो ले सकते हैं क्वेश्चन आंसर की फॉर्म में। और जो भी एविडेंस यहाँ पर लिए गए हैं, अगर वारंट ट्रायल में मजिस्ट्रेट के द्वारा लिए गए हैं तो उस पर इधर की साइड बोल रहे हैं कि मजिस्ट्रेट क्या करेगा, साइन करेगा और वो बनेंगे रिकॉर्ड का पार्ट। और कोर्ट ऑफ सेशन में जो लिए गए हैं एविडेंस उनके लिए Section 276 के सबसेक्शन 3 में कहा गया है कि उस पर साइन करेगा वहां का प्रिसाइडिंग जज और वो रिकॉर्ड का पार्ट फॉर्म करेंगे। तो Section 275 एंड Section 276 ये दोनों एक साथ मिला के हमने पढ़ लिए और ये दोनों हो चुके हैं कंप्लीट। तो Section 275 से तो आपको ये क्लियर हो गया कि वारंट ट्रायल अगर मजिस्ट्रेट के समक्ष होता है तो वहां पे एविडेंस कैसे रिकॉर्ड किए जाते हैं। Section 276 से ये चीज क्लियर होगी कि कोर्ट ऑफ सेशन में अगर होता है ट्रायल तो तब वहां पे कैसे रिकॉर्ड किए जाते हैं एविडेंस। वहीं अगर हम बात करें हाई कोर्ट में कैसे रिकॉर्ड होते हैं तो इसके लिए दे रखा है Section 283, जो कि कहता है ये कि इस चीज के लिए हर एक हाई कोर्ट जनरल रूल बना के प्रिस्क्राइब कर सकती है तरीका, जिस तरीके से उस हाई कोर्ट में विटनेस के एविडेंस और एक्यूज का एग्जामिनेशन लिया जाएगा, वो तरीका हाई कोर्ट जनरल रूल के द्वारा प्रिस्क्राइब कर सकती है। और फिर जो रूल प्रिस्क्राइब किए हाई कोर्ट ने उसी अकॉर्डिंग एविडेंस और एग्जामिनेशन वगैरह किया जाएगा।
जो एविडेंस रिकॉर्ड हुए हैं उनकी लैंग्वेज क्या होगी, ये बता रखा है Section 277 में, इंपॉर्टेंट नहीं है। Section 278 बताता है कि जब एविडेंस ले लिए गए हैं अब क्या होगा, क्या प्रोसीजर होगा उसके बाद। तो कह रहे हैं कि जब या तो Section 275 में या फिर Section 276 में विटनेस के एविडेंस हो चुके हैं कंप्लीट, तो वो या तो एक्यूज की प्रेजेंस में या फिर उसके प्लीडर की प्रेजेंस में विटनेस को, जिसके मतलब एविडेंस लिए गए थे, उस विटनेस को पढ़ के सुनाए जाएंगे और विटनेस को अपॉर्चुनिटी दी जाएगी अगर उसको लग रहा है कि कोई चीज गलत नोट कर ली गई है जो उसने बताई थी वो नहीं बल्कि कुछ और ही उन्होंने नोट कर लिया है, तो वो वो चीज करेक्ट करवा सकता है, वो वर्ड्स वगैरह करेक्ट करा सकता है। Section 279 ये कहता है कि अगर जो एविडेंस वगैरह लिए गए हैं वो पढ़ के सुनाए जा रहे हैं और एक्यूज प्रेजेंट है कोर्ट में जब पढ़ के सुनाए जा रहे हैं और वो एविडेंस दिए गए हैं किसी ऐसी लैंग्वेज में जो कि एक्यूज को समझ ही नहीं आ रही है, एक्यूज की पल्ले ही नहीं पड़ रही है, तो तब एक्यूज को जिस लैंग्वेज में वो एविडेंस समझ में आएंगे उस लैंग्वेज में उसको वो इंटरप्रेट किए जाएंगे। और जो इंटरप्रेटर होगा ना उसके लिए Section 282 में ये ड्यूटी दे रखी है कि उसकी ड्यूटी बनती है कि वो सच सच इंटरप्रेट करे, जो है वही बताए, उसके बदले में वो कुछ और ना बताए। ऑलराइट, आगे Section 279 में कह रखा है ये कि अगर एक्यूज खुद नहीं आया है कोर्ट में बट जो एविडेंस है वो पढ़ के सुनाए जा रहे हैं एक्यूज के प्लीडर की प्रेजेंस में, तो अगर एविडेंस कोर्ट की लैंग्वेज के अलावा किसी और ही लैंग्वेज में लिए गए हैं, किसी ऐसी लैंग्वेज में जो कि प्लीडर को नहीं आती है समझ, तो तब कोर्ट की लैंग्वेज में वो इंटरप्रेट किए जाएंगे प्लीडर को। और वही बात है, जो इंटरप्रेटर है उसकी ड्यूटी बनती है कि वो सच्चाई बताए, सच सच बताए, जो है वही बताए, इंटरप्रेट करे ट्रूथफुली। ये चीज कह रखी है Section 282 में। Section 280 की हेडिंग पूछी जाती है प्रीलिम्स में और इससे शॉर्ट नोट आता है मेंस में। तो यहाँ पे बेसिकली है क्या चीज, remarks respecting demeanour of witness. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि जब जज या मजिस्ट्रेट किसी विटनेस को एग्जामिन कर रहा है, उस टाइम वो एविडेंस दे रहा है, तो एविडेंस देते देते उसका जो बिहेवियर है, लाइक वो हिचकिचा रहा था, वो घबरा रहा था, उसके पसीने छूट रहे थे, या फिर वो बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड बता रहा था सब कुछ, तो जो भी उसका मतलब बिहेवियर था वो चीज भी यहाँ पर जज या मजिस्ट्रेट जो भी है ये रिकॉर्ड करेंगे, अगर इनको वो रिकॉर्ड करना लगता है सही। तो ये कह रखा है Section 280 में। और इसके संबंध में आपको सीपीसी में ऑर्डर 18 में रूल 12 देखने को मिलेगा, जहां पे सिविल कोर्ट को ये पावर दी गई है। Section 281 CrPC का बताता है कि एक्यूज का जब एग्जामिनेशन होता है तो कुछ ना कुछ तो बताता है ना एक्यूज एग्जामिनेशन में, तो जो भी मतलब वो एविडेंस दे रहा है अपने एग्जामिनेशन में, जो चीज़ें वो बता रहा है उसको रिकॉर्ड कैसे किया जाएगा, तो ये चीज़ बताई गई है। और Section 281 की जगह जो आपका Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita Bill है बी एन एस एस दो हज़ार तेईस, इसमें दे रखा है सेक्शन 316, उसमें आपको पहला सबसेक्शन 1 नहीं देखने को मिलेगा, उसमें सीधा सबसेक्शन 2 से स्टार्ट है। सबसेक्शन 2 जो यहाँ पे दे रखा है ना 281 में, वो यहाँ पे आपको मिलेगा सबसेक्शन 1 के रूप में, क्योंकि जहां जहां पे मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट वाली बात है वो नए वाले CrPC में है ही नहीं। मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट खत्म है समझो, उसमें है ही नहीं उसमें, तो इसलिए पहला सबसेक्शन 1 गायब है सेक्शन 316 में। बाकी एक छोटा सा और बदलाव देखने को मिलता है यहाँ पे, जो भी हम आगे डिस्कस करेंगे। पहले हम 281 में जो बातें हैं ना वो डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले 281 में कह रहे हैं कि अगर मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट एक्यूज का एग्जामिनेशन कर रहा है तो उस दौरान एक्यूज ने जो भी मतलब बताया उसके सब्सटेंस का, उसके जिस्ट का एक मेमोरेंडम तैयार करेगा मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट, और उस पर वो साइन करेगा, और वो मेमो अब मामले का, केस का रिकॉर्ड जो होता है ना उसका पार्ट हो जाएगा। वही जो अदर मजिस्ट्रेट होते हैं मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट के अलावा, और जो कोर्ट ऑफ सेशन के प्रिसाइडिंग जज होते हैं, वो जिस्ट नहीं करेंगे रिकॉर्ड, वो पूरा का पूरा एक्यूज का एग्जामिनेशन रिकॉर्ड करेंगे, जिसमें हर एक क्वेश्चन जो एक्यूज से उन्होंने पूछा उसका उसने क्या आंसर दिया, वो सब चीजें होंगी। उनको सिर्फ सब्सटेंस नहीं करना रिकॉर्ड, उनको पूरा रिकॉर्ड करना एग्जामिनेशन। और जहां तक पॉसिबल हो सकता है वहां तक कह रहे हैं कि जो एक्यूज का एग्जामिनेशन जिस लैंग्वेज में लिया गया उस लैंग्वेज में ही उसको रिकॉर्ड किया जाना चाहिए। अगर पॉसिबल नहीं है तो फिर कोर्ट की लैंग्वेज में उसको रिकॉर्ड करो, और जब रिकॉर्ड हो जाए तो एक्यूज को दिखा दो, पढ़ के सुना दो। अगर एक्यूज को समझ नहीं आ रही है जिस लैंग्वेज में आपने उसको लिखा है तो फिर उस लैंग्वेज में उसको इंटरप्रेट करो जिसमें उसको समझ आए। और फिर एक्यूज को पूरी छूट है कि कोई भी आंसर जो उसने दिया है उसको वो एक्सप्लेन कर सकता है, जिस तरीके से उसको रिकॉर्ड किया गया है वो ये कह सकता है कि मेरा मतलब ये नहीं था, आपने ये गलत रिकॉर्ड कर लिया है, या आपको ये चीज़ और ऐड करनी चाहिए, इसमें ऐड भी करवा सकता है। सबसेक्शन 5 कहता है कि जो एग्जामिनेशन का रिकॉर्ड किया गया है उस रिकॉर्ड पे एक्यूज साइन करेगा, जिस मजिस्ट्रेट ने या प्रिसाइडिंग जज ने वो रिकॉर्ड किया है एग्जामिनेशन वो साइन करेगा। और मजिस्ट्रेट या फिर जज, इन दोनों में से जिसने भी मतलब एग्जामिनेशन को रिकॉर्ड किया है वो ये चीज़ भी सर्टिफाई करेगा, ये जो एग्जामिनेशन है कि उसका रिकॉर्ड किया गया है ये ना मेरी ही प्रेजेंस में किया गया था, और जो जो एक्यूज ने स्टेटमेंट दिए वो कंप्लीटली एक्यूरेटली वही है वो इस रिकॉर्ड में। तो ये चीज़ मजिस्ट्रेट या जज जिसने भी मतलब एग्जामिनेशन रिकॉर्ड किया है वो सर्टिफाई करेगा, इस चीज़ का वो सर्टिफिकेट लगाएगा। तो ये हो गया आपका सेक्शन 281 का सबसेक्शन 5। सेक्शन 281 के सबसेक्शन 5 की जगह Bharatiya Nagarik Suraksha संहिता के सेक्शन 316 में जो दिया गया है सबसेक्शन 4, उसके नीचे एक नया प्रोवाइजो आपको देखने को मिलेगा, जो क्या कहता है, जो ये कहता है कि जिस एक्यूज का एग्जामिनेशन किया गया है ना, अगर वो एक्यूज कस्टडी में है और उसको इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन के थ्रू एग्जामिन किया गया है, तो फिर बहत्तर घंटों के अंदर उस एग्जामिनेशन से बहत्तर घंटों के अंदर उसका सिग्नेचर उस रिकॉर्ड पे करवा लिया गया होना चाहिए। तो ये नई बात है जो आपको प्रोवाइजो के रूप में देखने को मिलेगी। बाकी आगे जो सबसेक्शन सिक्स है वो उधर भी सेम ही है, जो कि कहता है क्या कि Section 281 समरी ट्रायल में जो एक्यूज का एग्जामिनेशन लिया जाता है उसके ऊपर अप्लाई नहीं होता है। तो यहाँ पे होता है आपका Section 281 दी एंड। अब यहाँ पर Chapter 23 में Section 284 से लेकर 290 तक जो दे रखे हैं वो क्रिमिनल कोर्ट को पावर देते हैं। क्या पावर देते हैं कि वो विटनेस को कमीशन के थ्रू कमीशन इशू करके एग्जामिन कर सकते हैं। और फिर क्या प्रोसीजर होगा ये भी बताया गया है यहाँ पे। इसी तरीके से कमीशन इशू करने की पावर सिविल कोर्ट को भी है। सीपीसी के ऑर्डर 26 में read with section 75 to 78 of CPC में। तो अभी हम CrPC के इन प्रोविजन की बात अगर करें तो सबसे पहले Section 284 की हेडिंग पूछी जाती है। तो Section 284 में कहा क्या गया है, कहा यह गया है कि किसी भी इंक्वायरी, ट्रायल या CrPC के तहत चल रही किसी अदर प्रोसीडिंग में अगर किसी कोर्ट को या मजिस्ट्रेट को ये लगता है कि ये जो विटनेस है इसको एग्जामिन करना जस्टिस के लिए जरूरी है, बट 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 ये कोर्ट नहीं आ सकता है, क्योंकि अगर इसको कोर्ट में बुलाएंगे तो बेफालतू का डिले होगा, खर्चा लगेगा या फिर इनकन्वीनियंस होगी। तो तब ये क्या कर सकते हैं, ये उस विटनेस को कमीशन इशू करके, कमीशन भेज के एग्जामिन कर सकते हैं। वहीं अगर बात है किस चीज की कि हमें तो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को या फिर वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को या फिर गवर्नर को किसी भी स्टेट के या फिर किसी भी यूनियन टेरिटरी के एडमिनिस्ट्रेटर को विटनेस के रूप में एग्जामिन करना है, तो इनको एग्जामिन करने के लिए हमेशा कमीशन ही इशू की जाती है, ये चीज मैंडेटरी है। तो जैसा कि यहाँ पर विटनेस को एग्जामिन करने के लिए कमीशन इशू की जा रही है, तो उस विटनेस में ना कंप्लेनेंट भी इंक्लूड है, उसका मतलब कंप्लेनेंट से भी है। ये कहा गया था अभयेश्वरी देवी वर्सेस किशोर मोहन बनर्जी 1915 के केस में। बाकी कमीशन में जो खर्चा आएगा, तब सेक्शन 2 ये कहता है कि कोर्ट जब इशू कर रहा है कमीशन प्रोसिक्यूशन के विटनेस को एग्जामिन करने के लिए, तो वो प्रोसिक्यूशन साइड को डायरेक्ट कर सकता है कि उतना पैसा डिपॉजिट करो जितना कि कोर्ट को लग रहा है रीजनेबल एक्यूज के जो भी खर्चा होने वाला है और जो उसकी प्लीडर की फीस है उसके लिए। ऑलराइट, अब कमीशन इशू किसको की जाएगी, मतलब कमीशन के तहत किसको बोला जाएगा कि आप जाओ और आप एग्जामिन करो हमारे इस पर्टिकुलर विटनेस को जिसको हम एग्जामिन करवाना चाह रहे हैं। तो Section 285 कहता है इस बारे में ये कि कमीशन डायरेक्ट की जाएगी किसको, चीफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट को या फिर चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट को। वो भी कब, जब जिस विटनेस को एग्जामिन करना है वो उस टेरिटरी में रहता है जहां पर CrPC अप्लाई होता है। तो चीफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट या फिर सीजीएम, इनमें से जिस भी किसी मजिस्ट्रेट के लोकल लिमिट्स ऑफ जुरिस्डिक्शन में विटनेस है उसको डायरेक्ट किया जाएगा कमीशन में उस विटनेस को एग्जामिन करने के लिए। और यहाँ पे जो सीएमएम वाली बात है ये आपको नए वाले CrPC में नहीं देखने को मिलेगी, ये हटा हुआ है वहां से। ऑलराइट, वहीं अगर जो विटनेस है वो जहां पर CrPC जिस टेरिटरी में अप्लाई होता है उस टेरिटरी के बाहर है, तो तब उस कोर्ट को या फिर उस ऑफिसर को कमीशन डायरेक्ट किया जाएगा, जैसा कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने बाय नोटिफिकेशन स्पेसिफाई किया हुआ इस चीज़ के लिए। वहीं अगर जो विटनेस है वो फॉरेन कंट्री में है तो तब उस कोर्ट को या फिर उस ऑफिसर को कमीशन एग्जीक्यूट करने के लिए डायरेक्ट किया जाएगा, जिसको उस कंट्री में उस कंट्री की गवर्नमेंट के साथ सेंट्रल गवर्नमेंट ने अरेंजमेंट्स वगैरह करके बताया हुआ है। ऑलराइट, Section 286 ये कहता है कि जिसको डायरेक्ट किया गया है कमीशन में, जिसको भेजा गया है कमीशन एग्जीक्यूट करने के लिए, सीएमएम को भेजा गया है, चीफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट को भेजा गया है तो सीएमएम, सीजीएम को भेजा गया है तो सीजीएम। ये आपको इसकी जगह जो सेक्शन दे रखा है ना 321, उसमें लिखा हुआ नहीं देखने को मिलेगा, तो ये चीज़ ध्यान रखनी है। तो आखिर कह क्या रहा है Section 286? Section 286 कह रहा है कि सीएमएम या सीजीएम या फिर इस चीज़ के लिए इनमें से किसी ने भी अगर अपॉइंट किया हुआ है मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट या फिर जुडिशियल मजिस्ट्रेट, तो इनको जब कमीशन रिसीव होती है तो ये क्या करेंगे, ये जिस विटनेस को एग्जामिन करने के लिए बोला गया है उस विटनेस को समन करेंगे, समन भेजेंगे ताकि वो विटनेस इनके समक्ष आए, या फिर जहां पर वो विटनेस है उस जगह पे ये जाएंगे और फिर इनके जो एविडेंस है उसको उसी तरीके से ये लेंगे जैसे कि वारंट केस के ट्रायल में लिए जाते हैं। और इस पर्पस के लिए जो भी पावर दी गई होती हैं मजिस्ट्रेट्स को, वो पावर इनको होंगी। Section 287 में कहा गया है कि जिस भी कोर्ट या मजिस्ट्रेट ने कमीशन इशू किया है इस चैप्टर के तहत किसी विटनेस को एग्जामिन करने के लिए, तो वो कोर्ट ना अपने डिस्क्रिप्शन के अनुसार अगर सही लग रहा है उसको तो वो कर सकती है। क्या चीज़? पार्टीज को अलाउ उस विटनेस को एग्जामिन करने के लिए। कैसे एग्जामिन करने के लिए? वो पार्टी को बोल देगी कि जो भी आप क्वेश्चन पूछना चाहते हो वो एक रिटन इंटेरोगेटरीज के रूप में सबमिट कर दो। तो इस तरीके से उनको अलाउ कर सकती है कोर्ट विटनेस को एग्जामिन करने के लिए, जिसको एग्जामिन करने के लिए कमीशन इशू की गई है। अब Section 288 बात करता है कमीशन के रिटर्न की, जब वो हो चुकी है एग्जीक्यूट, तो वो रिटर्न होगी उस कोर्ट या उस मजिस्ट्रेट को जिसने कमीशन इशू किया था, किस चीज़ के साथ, उसके तहत जिस विटनेस को एग्जामिन किया गया है उसके डिपोजिशन के साथ, उसकी टेस्टिमनी के साथ। और वो बिल्कुल ओपन रहेगी इस चीज़ के लिए, किस चीज़ के लिए कि जो पार्टीज हैं वो रीजनेबल टाइम्स में उसको इंस्पेक्ट कर सकती हैं और जस्ट एक्सेप्शंस के सब्जेक्ट में रहते हुए मामले में एविडेंस के रूप में उनको पढ़ा जा सकता है किसी भी पार्टी के द्वारा, और वो फॉर्म करेंगी रिकॉर्ड का पार्ट। अब वो रिकॉर्ड का पार्ट बन जाएंगी। और जो डिपोजिशन लिया गया है, अगर Section 33 of Indian Evidence Act की सारी कंडीशन सेटिस्फाई होती हैं तो फिर उस डिपोजिशन को किसी भी सब्सिक्वेंट स्टेज पर मामले की किसी दूसरे कोर्ट के समक्ष भी क्या किया जा सकता है, एविडेंस में यूज किया जा सकता है, एविडेंस में लिया जा सकता है। Section 289 में पावर दे रखी है कमीशन इशू करने वाली कोर्ट को कि जो भी इंक्वायरी, ट्रायल या CrPC के तहत चलने वाली कोई अदर प्रोसीडिंग उसके समक्ष चल रही है, वो जब तक कि जो कमीशन है वो एग्जीक्यूट होके रिटर्न होके नहीं आ जाती है, उतने रीजनेबल सफिशिएंट टाइम के लिए इंक्वायरी, ट्रायल या जो भी अदर प्रोसीडिंग उसके समक्ष चल रही है उसको वो एडजर्न कर सकती है। बाकी Section 290 से लेकर 293 तक जितने भी सेक्शन दे रखे हैं इन सभी की सिर्फ और सिर्फ हेडिंग इंपॉर्टेंट है, बाकी कंटेंट वगैरह कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। Section 293 में आपने ध्यान रखना है कि यहाँ पे कुछ गवर्नमेंट साइंटिफिक एक्सपर्ट्स बता रखे हैं और उनकी जो भी रिपोर्ट्स होती हैं उनके बारे में आपने ध्यान रखना है कि वो किसी भी इंक्वायरी, ट्रायल या CrPC के तहत चली किसी अदर प्रोसीडिंग में एविडेंस में यूज़ किए जा सकते हैं। Section 294 की भी सिर्फ और सिर्फ हेडिंग इंपॉर्टेंट है और इस सेक्शन की जगह जो सेक्शन दिया गया है Bharatiya Nagarik Suraksha संहिता में, उसमें कुछ चेंजेस हैं जो कि मैंने यहाँ पर हाईलाइट किए हुए हैं। तो वैसे तो ये सेक्शन इंपॉर्टेंट नहीं है, बाकी जो चेंजेस हैं इसलिए आप वो खुद ही पढ़ लेना। Section 295 भी इंपॉर्टेंट नहीं है, हेडिंग ध्यान रखनी है बस। Section 296 की भी सिर्फ और सिर्फ हेडिंग ध्यान रखनी है। Section 297 थोड़ा इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे बताया गया है कि कौन कौन है अथॉरिटी ऐसे जिनके समक्ष एफिडेविट पर शपथ ली जा सकती है। तो वो हो सकता है कोई भी जज, कोई भी जुडिशियल या एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट, या फिर एनी कमिश्नर ऑफ ओथ जिसको अपॉइंट किया गया है बाय द हाई कोर्ट या फिर कोर्ट ऑफ सेशन, या फिर कोई भी नोटरी जो कि नोटरी एक्ट 1952 के तहत अपॉइंट की गई है। तो ये जो सेक्शन है 297, इसको आप सीपीसी के Section 139 से रिलेट कर सकते हैं, लगभग लगभग सेम ही है। Section 298 की हेडिंग इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर बताया गया है कि प्रीवियस कन्विक्शन अगर किसी व्यक्ति के अगेंस्ट हो रखी है या कोई व्यक्ति एक्विट हो रखा है प्रीवियसली, तो उस चीज़ को प्रूव कैसे करेंगे। तो देखो यहाँ पे कह रहे हैं कि किसी भी अदर लॉ में जो कि for the time being enforcement में है, अगर कोई तरीका बता रहा है उसके साथ साथ यहाँ पे भी एक तरीका है, यहाँ पे एक स्पेशल मोड दे रखा है इस चीज़ को प्रूव करने का। तो वो क्या है? तो वो ये है कि ये चीज़ प्रूव की जा सकती है कोर्ट रिकॉर्ड के एक्सट्रैक्ट से, या फिर जेलर के सर्टिफिकेट से, या फिर कमिटमेंट वारंट से। तो ये चीज़ आपने ध्यान रखनी है कि जैसा कि लॉ में तरीका बताया गया है उस तरीके से प्रीवियस कन्विक्शन प्रूव की जानी चाहिए। अदरवाइज अगर प्रोसिक्यूशन साइड कह रही है कि ये व्यक्ति तो प्रीवियसली कन्विक्ट हुआ है, हम नहीं मान रहे क्योंकि आप इस तरीके से प्रूव ही नहीं कर रहे, या फिर किसी अदर लॉ में कोई तरीका बता रखा है उस तरीके से प्रूव नहीं कर रहे। जब तक कि उस तरीके से आप प्रूव नहीं करोगे तब तक कोर्ट इस चीज को कंसीडर ही नहीं करेगी। तो ये है आपका Section 298। Section 299 important section है, इसकी हेडिंग प्रीलिम्स में पूछी जाती है और जो जो चीज़ें मैंने अंडरलाइन की हुई हैं, जो जो बोल्ड की हुई हैं, वो प्री में पूछी जाती है। तो यहाँ पे क्या कहा गया है, यहाँ पे एक्यूज की एब्सेंट में एविडेंस रिकॉर्ड कब किए जा सकते हैं ये बताया गया है। हमने Section 273 में पढ़ा था कि एक्यूज की एब्सेंट में एविडेंस नहीं लिए जाएँगे, सारे के सारे जो एविडेंस है वो लिए जाने चाहिए एक्यूज की प्रेजेंस में। अगर एक्यूज की प्रेजेंस को डिस्पेंस किया गया है तो उसके प्लीडर की प्रेजेंस में। बट इस चीज़ का एक्सेप्शन है Section 299, जो कि क्या कहता है, ये कहता है कि अगर प्रूव हो चुका है क्या कि एक्यूज तो भाग गया और इमिडिएटली उसको अरेस्ट करके भी नहीं लाया जा सकता है, तो जो कोर्ट उसके मामले को ट्राई करने के लिए कॉम्पिटेंट है या ट्रायल के लिए कमिट करने के लिए कॉम्पिटेंट है, वो उसकी अनुपस्थिति में ही, उस एक्यूज की एब्सेंस में ही जो विटनेस प्रोसिक्यूशन के बिहाफ में प्रोड्यूस किए गए हैं, अगर कोई विटनेस प्रोड्यूस किए गए हैं तो उनको एग्जामिन कर सकती है और उनका जो भी टेस्टिमनी है, डिपोजिशन है, उसको रिकॉर्ड कर सकती है। और जो डिपोजिशन विटनेस का यहाँ पर रिकॉर्ड किया गया है, जब एक्यूज पर्सन को अरेस्ट कर लिया जाता है तो जिस ऑफेंस का उसके ऊपर चार्ज लगा उस ऑफेंस की जो भी इंक्वायरी हो रही है या ट्रायल वगैरह हो रहा है, उस इंक्वायरी या ट्रायल में उस एक्यूज के अगेंस्ट एविडेंस के रूप में दिया जा सकता है। कब? जब जो विटनेस है वो मर गया है, या फिर विटनेस एविडेंस देने से इनकैपेबल हो गया है, या फिर विटनेस अटेंड नहीं हो सकता है। अगर अटेंड होगा तो बेफालतू का डिले होगा, फालतू का खर्चा होगा, या फिर इनकन्वीनियंस होगी। ऑल राइट, वहीं सबसेक्शन 2 ये कहता है कि अगर जो ऑफेंडर है पता ही नहीं कौन है वो, वो तो अननोन है, और जो ऑफेंस कमिट किया गया है वो है ऐसा जिसके लिए पनिशमेंट है या तो डेथ सेंटेंस या फिर इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ, तो तब या तो हाई कोर्ट या फिर सेशन जज जेएम फर्स्ट क्लास को डायरेक्शन दे सकते हैं क्या कि वो प्रोसिक्यूशन के एविडेंस रिकॉर्ड कर ले, और जो डेपोजिशन रिकॉर्ड किए गए हैं उनको ट्रायल में यूज किया जा सकता है। कब? जब जिस विटनेस का डिपोजिशन लिया गया है वो या तो मर गया है या फिर वो अब एविडेंस देने के काबिल ही नहीं रहा, इनकैपेबल हो गया, लाइक पागल वागल हो गया, या फिर वो भारत से ही बाहर चला गया है। ऑलराइट, तो ये हो गया आपका Section 299। और यहाँ पर Section 299 के साथ इंक्वायरी और ट्रायल में जो एविडेंस लिए जाते हैं इससे संबंधित जो चैप्टर है ना, Chapter 23, ये होता है कंप्लीट। बट इसकी जगह Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita में जो दिया गया है Chapter 26, इसमें एक नया सेक्शन है लास्ट में, Section 336, जो बताता है कि अगर पब्लिक सर्वेंट, एक्सपर्ट या पुलिस ऑफिसर ने कुछ मामलों में दिए हैं एविडेंस और उन एविडेंस को Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita के तहत किसी इंक्वायरी, ट्रायल या अदर प्रोसीडिंग में यूज़ किया जाना है। बट दिक्कत क्या है? दिक्कत यह है कि वो पब्लिक सर्वेंट, एक्सपर्ट या ऑफिसर, या तो उसका ट्रांसफ़र हो गया है, या वो रिटायर हो गया है, या मर गया है, या फिर वो अब डिपोजिशन देने के काबिल ही नहीं रहा, या वो अब मिल ही नहीं रहा है, या फिर अगर उसको बुलाएंगे तो इंक्वायरी, ट्रायल या जो भी अदर प्रोसीडिंग है उसमें डिले होगा, तो तब इनकी जगह जो भी सक्सेसर है इनका, उसको बुला सकती है कोर्ट, ताकि इन्होंने जो भी डॉक्यूमेंट या जो भी रिपोर्ट दिया था उसके बारे में डिपोजिशन दे सके इनके सक्सेसर। तो इतनी सी बात है ये नए वाले सेक्शन में। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही रखते हैं। यहाँ पर आपका Chapter 23 होता है कंप्लीट। जो आपके चेंजेस हुए हैं वो भी हमने डिस्कस कर लिए हैं। कोई भी अगर आपको डाउट रहता है या कोई चीज़ समझ नहीं आई है तो आप कमेंट सेक्शन में, इंस्टाग्राम पे, टेलीग्राम पे कहीं भी पूछ सकते हैं। CrPC, CPC, IPC, evidence, limitation, SRA, constitution, equity, jurisprudence और काफ़ी सारे सब्जेक्ट हैं जिनके पीडीएफ नोट अवेलेबल है। उन सभी की लिस्ट मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दी है। अगर आपको उनमें से कोई भी सब्जेक्ट परचेस करना है या उसके बारे में डिटेल लेनी है, या फिर आपको आईपीसी का वीडियो लेक्चर कोर्स परचेस करना है, तो उसके लिए या तो आप मुझे मेल कर सकते हैं मेरे ईमेल एड्रेस पर, जो कि आपको स्क्रीन पर दिख ही रहा होगा, या फिर आप मेरी टेलीग्राम आईडी पर आप मुझे डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं, जो कि मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दी है। जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मेरा टेलीग्राम चैनल है study Go With ZEENAT के नाम से, उसको ज़रूर ज्वाइन करना। उसमें मैं काफ़ी सारी चीज़ों की अपडेट आप लोगों को देती रहती हूँ। So thank you for watching my video. मिलते हैं CrPC के अगले वीडियो लेक्चर में।